अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपके साथ कीमे की समोसे की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये कीमे का समोसा हम मटन में बनाएंगे और ये बहुत टेस्टी भी बनता है और आपने बहुत बार खाया भी होगा, तो उसी की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। चलिए हम इस रेसिपी को देख लेते हैं। और इसमें ना बहुत कम टाइम भी लगता है बनने के लिए। तो यहाँ पर मैंने एक वेसल ले लिया है और इसमें हम वन टेबलस्पून के करीब ऑयल ऐड कर देंगे। ऑयल हमें ना ज़्यादा नहीं डालना है, तो हम वन टेबलस्पून डालेंगे। यहाँ पर मैंने two hundred two fifty gram keema ले लिया है मटन का। ये एकदम बारीक वाला जो कीमा होता है ना वो है। और इसे हमें ना ऑयल में फ्राई कर लेंगे थोड़ा सा। जैसे जैसे आप इसे ऑयल में फ्राई करते जाओगे ना तो इसका कलर चेंज होते जाएगा। ये देखिए, और पानी भी इसका रिलीज़ हो जाएगा कीमे का। तो अभी हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अदरक लहसुन डालने के बाद हमें अच्छे से इसे भून लेना है। तीन से चार मिनट आप भून लीजिए। और फिर इसमें हम लाल मिर्ची का पाउडर, हल्दी का पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला और सॉल्ट ऐड कर देंगे हमारे टेस्ट के हिसाब से। और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। इसमें हमें अभी पानी नहीं डालना है क्योंकि जो मटन में से पानी निकलेगा वो काफ़ी हो जाएगा। तो हम इसकी लीड लगा देंगे और टेन मिनट्स इसे पका लेंगे। और जब आप दस मिनट के बाद इसे ओपन करोगे ना तो पानी काफ़ी सूख जाएगा। तो हमें जो इसमें मटन में जितना भी पानी है ना वो सारा ड्राई कर लेना है। हमारे जो मटन के कीमा है उसमें पानी नहीं होना चाहिए क्योंकि हमें समोसे में इसे फिल करना है। तो जब ये ड्राई हो जाएगा तो इसमें हम चाट मसाला पाउडर ऐड कर देंगे, लेकिन ये टोटली ऑप्शनल है। अगर आपको डालना है तो आप डालिएगा, वरना इसे स्किप कर देना। और साथ ही में ये हाफ टी स्पून रेड चिली है जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है, उसे मिक्स कर लेंगे। और साथ में हम इसमें स्प्रिंग अनियन डाल देंगे, जो कांदे की भाजी होती है। ये आप मार, बाहर मार्केट में देखोगे ना तो वो लोग काफ़ी ऐड करते हैं, बहुत ज़्यादा, लेकिन हम घर पे बना रहे हो तो हम थोड़ा सा ही ऐड करेंगे इसमें। और इसे ये अब रेडी हो गया तो हम इसे ऑफ़ करेंगे और इसे ठंडा कर देंगे। तो ये मैंने साइड में रख दिया है। यहाँ पर एक छोटा सा बॉल ले लिया है मैंने और इसमें हम दो चम्मच मैदा ऐड करेंगे और इसका एक पेस्ट बना लेंगे।
ज़्यादा थिक भी नहीं बनाना है आपको, नॉर्मल ही आप बना ले लेना। और ये रेडी हो गया है, इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैंने रेडीमेड जो समोसे की शीट होती है वो ले ली है। इस तरह से हम इसे फोल्ड कर लेंगे समोसे को, ये देखिए। और इसमें हम फिलिंग ऐड कर देंगे समोसे की। और जब ये आप करो ना प्रोसेस, तो आपको ना इसमें समोसे में ना बहुत ज़्यादा फिलिंग नहीं ऐड करनी है, वरना समोसा क्या होता है फट जाता है बीच में से। तो हम बहुत कम ही फिलिंग ऐड करेंगे इसमें समोसे, जो कि मटन की जो फिलिंग है वो। और इसे इस तरह से रेडी कर लेंगे। और जो हमने पेस्ट बना के रे, रेडी कर लिया था ना, वो इसे इस तरह से हम लगा देंगे ताकि हमारा समोसा जो है वो अच्छी तरह से सील हो सके। ये देखिए। और इसी तरह हम सारे समोसे रेडी करके तैयार कर लेंगे, रेडी कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने ऑयल ले लिया है फ्राइंग के लिए। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा जो हमारा शीट का टुकड़ा था वही देखा, ऑयल प्रॉपर है क्या। और आपको बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे भी इसे नहीं पकाना है। तो इस तरह से हम ऑयल को गरम कर लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे ही इसे हम फ्राई कर लेंगे। जब हमारे समोसे में इस तरह से कलर आ जाएगा ना, तो हम इसे निकालेंगे। ये देखिए, मैं आपको बता देती हूँ पास से भी कि हमारे समोसे अच्छे तरह से फ्राई हो गए हैं और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। ये देखिए, तो उम्मीद करती हूँ आपको ये समोसे की रेसिपी पसंद आई होगी। इसे आपको मैं तोड़ के भी बताती हूँ। ये देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं हमारे समोसे। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। साथ ही में अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.